अब फिर हल्द्वानी शहर में कोतवाली क्षेत्र में एक युवक ने मासूम से दुष्कर्म का प्रयास किया। कोतवाली थाना क्षेत्र निवासी शिकायतकर्ता ने बताया कि उनकी बेटी दोपहर करीब दो बजे घरेलू जरूरत का सामान लेने के लिए घर से बाहर दुकान गई और जब वो वापस लौटी तो बेहद डरी थी। उसने बताया कि एक युवक पीछा करते हुए घर तक आ गया। इसके बाद पड़ोसी की cctv फुटेज देखी तो परिजन हैरान रह गए। उसमें देखा कि बच्चे का पीछा एक युवक कर रहा है जिसने अपने कपड़े भी उतारे हैं। आरोपी बच्ची के पीछे पीछे घर तक आया। परिजनों का कहना है कि वो इस घटना से बेहद डर गए। इस कारण वो उसी समय पुलिस के पास नहीं पहुंचे और जब रात को निवर्तमान पार्षद को मामले की जानकारी दी तो उन्होंने पुलिस से शिकायत करने को कहा। फिर परिजनों ने किसी तरह हिम्मत जुटाकर रात करीब नौ बजे शिकायत की। उन्होंने बताया कि आरोपित ने अपनी पैंट उतारकर बच्चे का पीछा किया। बच्ची डरी सहमी भागती रही। रास्ते में कोई व्यक्ति नजर नहीं आया। इसी का फायदा आरोपित ने उठाने का प्रयास किया। उसने मासूम से दुष्कर्म का प्रयास किया। गनीमत रही कि मासूम इससे पीछा छुड़ाकर भाग गई। आरोपित ने इसका पीछा नहीं छोड़ा, वो घर तक बच्चे के पीछे आया, जिसके बाद बच्ची घर में घुसकर अपनी जान बचाने में सफल हो पाई। ये पूरी घटना cctv में तो कैद हुई, लेकिन किन्हीं कारणों से ये video हम दिखा नहीं सकते। पार्षद रवि जोशी ने इस घटना का विरोध करते हुए पुलिस अधिकारियों से भी बातचीत की। वहीं पुलिस के सामने जैसे ही ये मामला आया तो पुलिस ने अश्लील हरकत करने वाले युवक की पहचान शुरू कर दी। काफी छानबीन के बाद युवक की पहचान बनभूलपुरा के आजाद नगर क्षेत्र निवासी 25 वर्षीय हसीद अहमद के रूप में हुई है। पुलिस ने बताया कि आरोपी हसीद बनभूलपुरा क्षेत्र में ही वेल्डिंग का काम करता है। कोतवाली पुलिस के मुताबिक इस मामले में पॉक्सो एक्ट में मुकदमा दर्ज किया गया है। आरोपी को कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उसे जेल भेज दिया गया है।
उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर पर नजर डालने के लिए फेसबुक पेज पर the public matter को फॉलो करें और यूट्यूब पर चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। इसी तरह देखते रहिए the public matter. नमस्कार।
अब फिर हल्द्वानी शहर में कोतवाली क्षेत्र में एक युवक ने मासूम से दुष्कर्म का प्रयास किया। कोतवाली थाना क्षेत्र निवासी शिकायतकर्ता ने बताया कि उनकी बेटी दोपहर करीब दो बजे घरेलू जरूरत का सामान लेने के लिए घर से बाहर दुकान गई और जब वो वापस लौटी तो बेहद डरी थी। उसने बताया कि एक युवक पीछा करते हुए घर तक आ गया। इसके बाद पड़ोसी की cctv फुटेज देखी तो परिजन हैरान रह गए। उसमें देखा कि बच्चे का पीछा एक युवक कर रहा है जिसने अपने कपड़े भी उतारे हैं। आरोपी बच्ची के पीछे पीछे घर तक आया। परिजनों का कहना है कि वो इस घटना से बेहद डर गए। इस कारण वो उसी समय पुलिस के पास नहीं पहुंचे और जब रात को निवर्तमान पार्षद को मामले की जानकारी दी तो उन्होंने पुलिस से शिकायत करने को कहा। फिर परिजनों ने किसी तरह हिम्मत जुटाकर रात करीब नौ बजे शिकायत की। उन्होंने बताया कि आरोपित ने अपनी पैंट उतारकर बच्चे का पीछा किया। बच्ची डरी सहमी भागती रही। रास्ते में कोई व्यक्ति नजर नहीं आया। इसी का फायदा आरोपित ने उठाने का प्रयास किया। उसने मासूम से दुष्कर्म का प्रयास किया। गनीमत रही कि मासूम इससे पीछा छुड़ाकर भाग गई। आरोपित ने इसका पीछा नहीं छोड़ा, वो घर तक बच्चे के पीछे आया, जिसके बाद बच्ची घर में घुसकर अपनी जान बचाने में सफल हो पाई। ये पूरी घटना cctv में तो कैद हुई, लेकिन किन्हीं कारणों से ये video हम दिखा नहीं सकते। पार्षद रवि जोशी ने इस घटना का विरोध करते हुए पुलिस अधिकारियों से भी बातचीत की। वहीं पुलिस के सामने जैसे ही ये मामला आया तो पुलिस ने अश्लील हरकत करने वाले युवक की पहचान शुरू कर दी। काफी छानबीन के बाद युवक की पहचान बनभूलपुरा के आजाद नगर क्षेत्र निवासी 25 वर्षीय हसीद अहमद के रूप में हुई है। पुलिस ने बताया कि आरोपी हसीद बनभूलपुरा क्षेत्र में ही वेल्डिंग का काम करता है। कोतवाली पुलिस के मुताबिक इस मामले में पॉक्सो एक्ट में मुकदमा दर्ज किया गया है। आरोपी को कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उसे जेल भेज दिया गया है।
उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर पर नजर डालने के लिए फेसबुक पेज पर The Public Matter को फॉलो करें और यूट्यूब पर चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। इसी तरह देखते रहिए The Public Matter. नमस्कार।